अपनी मन पसंद फिल्में देखने के लिए सब्सक्राइब करें अल्टरा मूवी पार्लर बेल आइकॉन को दबाएं अब पॉल्टर फिल्में अल्टरा मूवी पार्लर फिल्में के लिए सब्सक्राइब। कर दियूर्ल वाइड बुए्टर फिल्में च्वाइबे अब तर्छाम अब शाण लिए दे वाइजरते वाइए है। लगा रखे हैं जिन में एरपोर्ट रेलवे स्टेशन बड़े बड़े होटेल्स स्कूल्स और कई अस्पताल भी शामिल है उसकी शर्त है कि उसके चार साथ ही जो पिछले बंबलास केस में गिरिफ्तार किये गए थे उन्हें आज 12 बजे तक रिहा कर दिया जाए वरना वो र पो यदे पस्वे टूंदीर जचल्स तक शजजँ जो भी जजसे हैं जो ऑफ ऐसा हैं पूल्स किया जो जधाए लो भी बंड़े फिया जब़े लो भी जै ये जो अवार डालास केस्वे चया हैं झाल झाल आओ मेरे यारो आओ पुशामदीर एक सरव वो हिंदुस्तान की पॉलीस जिस पर सारी दुनिया नाज करती है और एक दरफ अकेला जकारतो जिसने तुम जैसे पुलिस वालों को अपने सामने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया अफिसर लगता है तुमारे हिंदुस्तान के फॉलाद को जम खा गया है अब अपने दोनों हाथ उपर उठा शाबाश पसब चंद लमों के बाद मैं इस पूरे शहर को तबाहू बरबाद कर दूँगा और तुमें सुनाई देंगी मौत से लिप्ते हुई दर्बनाक चीके तुने हिंदुस्तान की पुलिस की ताकत को लल करा है लेकिन हिंदुस्तान के फॉलादी बाजू संग नहीं खाते जकारतो अच्छा सुर्यदेव क्या यह सच है कि तुम गोली पहले चलाते और बात बात में करते हो यह आप से किस निकाह क्योंके मेरी गोली खाने वारा तो कुछ कहने के गाबल रहता ही नहीं और जिसने मेरी गोली नहीं खाई उसकी बातों पर यकीन कैसे किया जा सकता है तुम अच्छी तरह जानते हो मैं क्या कहना चाहता हूँ देखिए हमारे तरीके अलग लग है आप मुझरिम के साथ तमीज से पेश आते हैं लेकिन मेरे लिए जुर्म और मुझरिम एक ही है एक के बिना दूसरा वो ही नहीं सकता इसलिए अगर जुर्म को खत्म करना है तो मुझरिम को वो बेरहमी से फॉरण खत्म कर देरा चाहिए आई बिलीव इन बुलिट फॉर बुलिट नमस्ते जगतनायन जी नमस्ते जी आई साथ बहुत बहुत मुबार्ट पर रेरे कैसे हो विशम्ब मैं भी पाई लागा मंत्री जी नमस्ते नमस्ते मंत्री जी आपके सरकार भी बड़ी वो है मेकप के सामान पर कितना टैक्स बढ़ा दिया खुबसूरती से नफरत करती है क्या आपके सोपार मंत्री जी ये मेरा बेटा है नागेन नमस्ते बेटा भरा पूरा खांदान है तुम्हारा सुरेदेव भाई साथ तो पूरा खांदान इन की पूति काजली है मेरी बेटी किरन उसे बहुत याद कर रही थी परशो किरन की शादी है कब आ रही काजल लंदन से जी कल आ रही है फाइनल एक्जाम के बाद आप लोगों को भी शादी पर निमंत्रड है जरूर आएगा जरूर हैंगे भाई सब आपने बताया नहीं कि काजल बिटी आ रही है अरे नहीं बताया शैद भूल गया होंगा उम्र हो रही है ना जिस तरह आपने जकार्टों को मारा था उससे तो बिलकुल नहीं लगता है जेजी हमें अपना समझे कब ना हम सौतेली जो ठेरे के जेजी नहीं राजरानी ऐसी बात नहीं है अगले साल तो मैं रेटायर हो रहा हूं मैं सोच रहा हूं कि काजल आ जाए उसकी शादी कर दूँ वो अपना सुंदर नगर संभाले और मैं गंगा ना हूं मेरे हाथों प यह क्या जीजा जी अपने बाप की तस्वीर पे ठूग दिया यह उसकी खुश्किस्मती है कि यह सिर्फ तस्वीर है अगर वो जिन्दा होता तो उसे इसी तेयखाने में कैद करके रखता है जैसे और उन्जेब ने बाप शाजहान को कैद करके रखता था आपको इतनी अगर उसने सूर्य देव सिंग को अपना समझा अपने भाई की आउलाद को अपना समझा अपनी सारी जायदाद अपनी सारी स्टेट सूर्य देव सिंग की आउलाद के नाम कर गया हराम साता यही तो खड़े-खड़े मेरी बच जाती है जी जाजी जायदाद नाम करनी थी तो सूर्य देव के नाम पे करता लेकिन उसकी ओलाद ओलाद के ओलाद उनके नाम क्यों कर गया उस कमीने को डर था कि कहीं सूर्य देव सिंग पिगाल कर सारी चाइदाद मेरे नाम ना करते अपने खूम पर इतना नाइतबार जजा है क्यों इतनी बड़ी नाइंसाफी थी आपके साथ क्योंकि मैंने तुम्हारी बेहन से ब्या किया था एक कोठे वाली से ब्या किया था नहीं नहीं कुबूल किया उसने कहता था घर को कोठा बनाएगा क्या सारी जाइदाद से बेदाखल कर दिया पापजी आपके बाप में आपको सिर्फ जैदाद से नहीं पल की जिन्दगी की हर उस खुशी से बेदखल कर दिया जो आपकी विरास्त थी जिन्द की भर जिल्लत के टकड़ों पर पलते पलते हमारी हाला तु सपाहिज की तरह हो गई है जिसके पास चलने के लिए बैसा की तो है और उसे पकड़ने के लिए हाथ नहीं नागिंदर तेरा बाप मेरे बाप की तरह हराम जादा नहीं मैं तुझे तेरा हक दिला कर रहूँगा सुन्दर नगर हमारा होकर रहेगा चाहे इसके लिए मुझे खून के दरिया पर लाशों का पुल्क्यों न बांथना पड़े काजल के मरने के बाद सुन्दर नगर और सारी जादात का बारिस मैं हो जाऊँगा और कल काजल एरपोर्ट से खर तक नहीं पहुच पाएगी इसका इंतजाम भी हो गया है पापाजी सारी रात में तो सुए हां ने वह देखो पड़े पापा काजल मेरी बच्ची, मेरी जान उजी पड़े पापा की तबियत ठीक है न जड़ा देखिये उनकी आखे कितनी लाल है तेरे आने के खबर सुनने के बाद राद भर तेरे बड़े पापा सोय नहीं इनका बस चलता तो ये सुरज को भी दुबने नहीं देते सुरज को भी काजल जैसी पोती होती न तो वो भी डूबना भूल जाता देखिये बड़े पापा हम कितने बड़े होगे बिल्कुल आपके बराबर हैं क्यों है न बूजी तो कितने में बड़ी होजे बिट्टू मगर भाई साब के सामने तूतनी है लाएगी जितना उन्होंने तुझे गोद में देखा था चलो चलो भी चले नहीं बड़े पापा तब तो आपको हमें गोद में उठाकर ले जाना पड़ेगा ओप अज़ेगा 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 झाल झाल कर थे खुट मेड Come on, come on, come on. Sit down, baby. Sit down. Okay. Aray, wah. Alu के पराठे. आज तो हम अपनी काजल बिटिया को अपने हाथ से पराठा किलाएंगे. लो. बड़े पापा, हम बड़े हो गए. अपने हाथ से खाएंगे. पेटा, तु अपने हाथ से खाएगी. तेरा पेट तो बर जाएगा. तेरे बड़े पापा का पेट कैसे बरेगा? हमारे हाथ से. लीजिए. क्या कर रही है? हम अपने भालू को खिला रहे हैं और फिर भालू हमें नाच दिखाएगा. क्या, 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 क्या? नो, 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 प्लीज. प्लीज, प्लीज, क्या, बड़े पापा, बच्पन में नहीं दिखा दे ते क्या? होचाए, होचाए, मैं भी दिखाएगा आच. घमरू, तू भी? मैं आद में नहीं, मुझे भी एच्छे लगता भालू का डास. हाँ, चलो, चलो. रुक्मनी, देखो नो, कैसे मेरे पीछे बड़ी हुई है, इस उम्रे में मैं भालू का डास करूँगा, क्या? बूजी, बोलिए ना. बच्चे जिद कर रहे हैं, दिखा देजिए ना. अरे घमरू, ते ताल. बूजी, बभागवान करे, उसके भीवी अंधी हो जाए. क्या अवला कुटी कमीनी निकले नास बीटे, उन कलमुहों की हिम्मत कैसे हुई तुछ पर नजर डालन। जाचाये, हाँ बड़े जी जाची, जब हमने सुना कि बिटिया रानी पर हमला हुआ है, हमारी तो खड़े खड़े बच गई। गोली काजल पर नहीं, पुलिस पर चलाई गई थी। भाई साब, गोली का कोई एमान नहीं होता, वो ये नहीं देखती कि जिस सीने में वो घुजरी है, उस सीना किसका है। गोलियों को भी इतनी तमीज होती है कि फौलादी सीने के सामने अदब से पेश आएं पिशंबर। बड़े जीजा जी, मुश्किल तो ये है कि आपकी सलामती के लिए किसमत को आपका साथ हर बार देना पड़ेगा। लेकिन दुस्मन की काम्याबी के लिए ठिश्मन को उनका साथ जैजा है, सिर्फ एक बार देना पड़ेगा। तुम फिकर मत करो बनवारी, जिस दिन मेरी काजल का बाल भी पांका हुआ, उस दिन कयामत आ जाएगी। जेट जी, आप भी खूब हैं, आज ही मैंने अपने बाल साइट करवाये हैं और आज ही आप कयामत की बात करते हैं, अभी तो मैंने काजल बिट्या का लाया हुआ, शीमिक शूट में नहीं पैना। आपकी छूटी दादी भी कम नहीं है। तम्रू विशंबर, तुम लोग जैनाराज जी की बेटी की शादी पर आ रहे हो न। हो मिनिस्टर साहब के यहां, अच्छा हो भाई साब आपने याद दिला दिया, मैं तो भूल ही गया था। अरे तम्रू, सब को नाश्टा वाश्टा जी करवाओगे। करवाओगा प्यों नहीं करवाओगा, मैंने भी निकिया, साब तो दूद पीते हैं, आप लोग क्या पिंगे। ना, ना, ना नगंडा, ना, जाने दे, जाने दे। अच्छाब साब, इजाज़त दी जी। गाजल बिटिया, छोटे दादा जा रहे हैं, प्रणाम करो। सुखी रहो, भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे। तुम्हें हर अप्शकुन, हर अशुप्ची से बचाय रखे। तुम्हारा कभी अमंगल नहो। समारा करां, नेहो आ शत्रक्तपी Aunty तुम्हारा कुफी बाक राखे। मिला। प्रणा प्रणाम करते ले तुम्हें लेताई, तुम्हें, प्रणाम। तुम्हें भावान देकरितओविदेष़नों, प्लियों को याणादान Alors ? आज तेरी कल मेरी बन्लों हो जाएगी शादी हाई फिर को हाई सेर सपाटा हाई गो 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 गाटा लैन लड़े पेंच पढ़े गर्द बढ़े होजे खजना ने चूमा जाना पर मैंने कहा ना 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 प्यार की सादे में खाटा आई गो गो गाटा हाई गो गो गाटा हाई गो गो गाटा फिर पुस ने कहा, ओ जान वहा, जरपास दुआ, दिल जान से मैं आशिक हो जर रहा, पर मैंने कहा, तीरा है जान, जान जान, बेवफा जान, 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 बेवफा जान, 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 घर बैठी थी आराम से मैं छट पे गई कुछ काम से मैं सीड़ी पे था वो चोर खड़ा दिल के अंदर था शोर बढ़ा बाहर गली में सन नाटा मैंने कप करके आई हो तो दीवर में वह जाई हैं ना जान नजर मुझे किसकी लगी हिच की लगी रभा हिच की लगी रभा हिच की लगी जो पानी पियो तो रिसक लगे जो प्यार करो तो रिसक लगे कर शरम जुलमी छोड मुझे मैं काच की वो मत तोड मुझे मेरा कजरा खल जाएगा मेरा कजरा दुल जाएगा मेरा पाउदर बन जाएगा पाता साका हुआ में आई ऐसन था जाएगा आएगा तो ओराओ मेरार कि नहीं ट है अंगा पाता में ड्रम 냥 है मुझे ऐसा लगा, जब तेरी भी डोली, मुझे जल्दी भेजनी पड़ेगी. बड़े पापा, I don't like you. आप बड़े बदमाश है. क्या करूँ, बदमाशों के साथ जो रहता हूँ, सोबत कासर तो पढ़ी जाता है, ना? आप हमे इतनी दूर इसलिए भेजरे, ताकि हमारी सौबत कासर आप पे ना पढ़े. नहीं, ऐसी बात नहीं है बेगा. या खटना बड़े पापा, एक दिन हम इतनी दूर चले जाएगी कि आपनी पकड में नहीं आएगे. देख लेना. काजल, बात तो सुनो. आमे डीचस नआ!! जाओė laughs ौभ जाओ!! cay è व다IDE! जाओ!! जाओे वाओे वाँ!! जाओे वो जाँ!! जाओे हैवा है जाओे वाँ! आई किया थागगों, स्यहात्त! है उहां splashЕै, रहाग। रागशों, र subtक tegoIt vaccinरा लाग। प्क रहाएक। रहा है, रहाँ? हलो, 213 की क्या रपोर्ट है, और 701 की, नाका बंदी कर दो, रेल्वे स्टेशन, बस स्टेंड, एरपोर्ट, सब राज से बंद कर दो, सर पहले आप पट्टी तो बान लेगे, जल्दी करो डॉक्टर, हाँ, जेस्ट ए मिनिट, बिया उन्दा लाइन, हाँ, कुछ पता चला, हाँ, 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 जेट जी, ये सब क्या हो गया, अभी तो हमारी बिट्टो ने सोलवा सावन भी नहीं देखा था, मैं तो कहते हूँ, आग लगे हरामजादों को, सूर की जने होंगे, जो हमारी बिट्टो को उठाया, जय जय, पता नहीं, उसके साथ क्या सुलू कर रहे होंगे, कुछ नहीं होगा, उससे कुछ होए नहीं सकता, हांसला रखिये भाई साब, काजल मिल जाएगी, किस हाथ में मिलेगी है तो भगवान ही जाने, तो मेरे बड़े पापो को नहीं जानते, अगर मुझे कुछ हो गया न, तो मुझे जिन्दा नही थारे एफिये! ऌड़ाई... ईघखी... झावाँ mehr छो... रो... और बढ़ाँ... बढ़ाई... सिस्टाप्म.. रजकों... द liाख... लजकों... कई... Help me, please लड़की को हमारे हवाले कर दे, बाबू तुनता निये गया कर दो हाँ कर दो िज़की कि लगता हिए मुणा कर दो कि लगता हुआ कि लगता हुआ अगता हुआ झाल प्सकार । पापा के पास ले चलू अगर एक घंटे के अंदर मेरी बच्ची नहीं मिलाए आपके परमें मुझज़ी, तो मैं कानुन अपने हातों में ले लूगा, जो लोग बहरूत के ही जबान समझते हैं, मैं अच्छी तरह सिप्ल्चा अच्छा धूंगוס बाइससाब काजल काज़ल को कुछ नहीं होगा पापा, बाईससाब काजल है काजल, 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 मैरी जान, तु मुझे छोल कर कहां दे घुए, मैरी जान, तु कहां थी, मैरी जान? बड़े पापा, हम तो मरे गए होते , अगर ये वक्त पराकर हमें नहीं बचाते इधर और नहीं है इस्पेक्टर बूजी क्या नाम है तुम्हारा? करन करते क्या हो? जंग किस से? भूग से, बेकारी से, अपनी किसमत से और अपने आप से तुम परसो मुझे मेरे आफिस में मिलो जी आओ रुकमनी, अच्छा हुआ हमारे बिटो सही सलामत वापस आ गई काजल बेटा, इनका शुक्रियादा करो हम इनका शुक्रियादा नहीं करेंगी बड़े पापा शुक्रियादा करने से एहसान खत्म हो जाता है और अगर एहसान खत्म हो जाए तो दोस्ती कैसे शुरू होगी? पुलिस शहर का चपा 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 चान रही है बिशमबर सेथ आपने वादा केदा पुलिस से बचाने के लिए आप हमें किसी मैफूद जगे पर भेज देंगे काली, मेरे प्यारे जीडा जी अपने वादे के मुचाबिक तुम लोगों को उस जगाप पे भेज रहेंगे जहां पे सूरिय देशिंटो क्या तुम अपने आपको भी नी धूँच रकाओगे माजे आगिंदर जी बबबजी मिट्टी को मिट्टी के हवाले कर दो जजए क्या हो गया भाई साब मैं आज किसी और हिस लेदर सिंग को देख रही हूँ मैंने कभे पहाड़ों को हिलते भे नहीं देखा पहाड़ों के आलाद नहीं होती रुक्मनी आलाद आलाद आदमी को कमजोर कर देती है आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं सोचना पड़ता है पता नहीं कौन मेरी पीच पीशे मुझ पर वार कर रहा है मुझे डर है कि कहीं मेरी वर्दी मेरी पच्छी के लिए अविशापना बन जाए मैं समझती हूँ भाई साफ मैंने तो काजल को सिरफ पाला है जब मैं उसके लिए इतनी परशान हो सकती हूँ तो आपका क्या हाल होता होगा आपकी जान और जहान दोने ही तो काजली है तुमने काजल को सिरफ पाला ही नहीं रुक्मनी तुम तो उसकी परवरिश में अपना घर बसाना भी भूल गई तुम ना होती तो मुझ जैसा खड़ पुलिस ओफिसर अपने आरुन और कीता की आखरी निशानी को कैसे संभालता आपने भी तो एक बेसारा को अपनी बेहन का दर्जा दिया मुझे काजल की बुआ जी बना दिया रुपमनी सोच रहा हूँ के काजल को तुमारे साथ सुन्दर नगर भेज़ दू सुन्दर नगर रोशनलाल जी के पास रोशनलाल मेरे बच्पन का दोस्त है और फिर उसका पोता रोहित आर्मी में डॉक्टर भी बन गया है वहां काजल महफूज भी रहेगी और अगर काजल और रोहित ने एक दूसरे को पसंद कर लिया तो उन दोनों की शादी भी करवा देंगे लेकिन आपको यकिन है कि आपके कहने से काजल चले जाएगी हाँ रुक्मनी हाँ सोचा था कि इस बार उसे ची भरके देखूँगा उसके साथ वक्त गुजारूँगा उसके साथ खेलूँगा मगर उससे सुंदर नगर चाना ही होगा रुक्मनी काजल को सुंदर नगर चाना ही होगा कमिन हाँ तो करण कौन-कौन है तुम्हारे घर में चंद फाके, चंद टूटे हुए सपने और एक बिमार मा मैं तुम्हेरे लिए क्या कर सकता हूँ मेरे जैसे नौजवानों को सिर्फ एक मौका चाहिए सर कि अपनी आवारगी को हिंदुस्तान की सिंदगी पर कुर्बान कर सके कैसा मौका चाहते हो तुम वो मौका जिसे इस मुलक में नौकरी कहते है नौकरी खत्रे की हो तो मौत भी हो सकती है मौत तो मुफ्त में बंदा में कमिशनर साब जान तो जिंदगी लेती है जिंदगी से बहुत नाराज रखते हो जिंदगी से नहीं, अपने आप से तो आज से ये नाराज़गी खत्म हो ही समझो, बटो तुम्हारी नौकरी पक्की करना क्या होगा मुझे? मेरी जान की हिफाज़त आपकी जान? मेरी पोती काजल लेकिन आपके पास तो इतनी पुलिस है फिर इस काम के लिए मुझे क्यों? पुलिस की माजूदगी की वज़ा से काजल हमेशा दुश्मनों की नजर और उनके निशाने की जद में रहेगी और मैं उसे महफूज रखना चाहता हूँ फिर मुझ पर यकिन की वज़ा? मेरा विश्वास वरना सूर्य देव सिंग तो अपनी परचाई तक का यकीन नहीं करता आज से तुम काजल के बॉडिगार्ड हो जाओ सुन्दर नगर जाने की तेयारी करो सर, जाने से पहले मैं अपनी माँ से मिलना चाहूँगा ओके तैंक यू सर्फ करन तुमने अपनी तनखा के बारे में कुछ नहीं पूचा जो सूर्य देव सिंग अपनी परचाई तक का यकीन नहीं करता उसका यकीन है मेरा मुआपजा है और बाकी जो आप देंगे तो मेरा इनाम होगा गड़ बाई सुन दॉक्टर साब कहते हैं फिकर करने की कोई बात नहीं है तु चलती ठीक हो जाएगी मुझे मुझे घर ले चल ले चलूगा जब तु बिल्कुल ठीक हो जाएगी न तुझे घर ले चलूगा ये ठीक कहता है बहन जी आप बहुत खुशनसीब हैं जो आपको करन जैसा बेटा मिला अच्छा मा मैं कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहा हूँ डॉक्टर साब तेरा पूरा ख्याल रखेंगे अपना ख्याल रखना पता नहीं मेरे लिए कहा कहा मरता रहता है ये जिन्दगी भी तो तेरी दी हुई है तेरे लिए नहीं मरूँगा तो किसके लिए मरूँगा अच्छा मा चलता हूँ भगवान तुझे कामिया भी दे आईए डॉक्टर साब डॉक्टर साब इन रुप्यों का मेरे लिए इतना ही मोल है कि इनकी वज़े से मेरी मा की चान बची ये लीजिये सरुरत पड़ी तो और लाऊंगा अब मेरी मा के इलाज में कोई कम ही नहीं रहनी चाहिए एक अजनवी लड़के को काजल का बॉड़ी गड़ बना दिया वो अजनवी नहीं है रुक्मनी मैंने उसके बारे में सब कुछ पता कर लिया है शहीद फौजी का बेटा है मा बिमार है हस्पताल में है आपके पुलिस फोर्स में कोई काबिल आदमी नहीं है जो काजल की हिफाज़त कर सके खाबल तो बहुत सारे ओफिसर्स हैं लेकिन मैं काजल के साथ कोई पुलिस का आदमी नहीं चाहता पुलिस होगी तो काजल तुश्मन की नजर में आ सकती है धोगा नहीं सकता है धोगा तो खा गया दोखा दोखा गया पुलिस कमिशनर काजल की मौत उसकी जिन्दगी की फाइज़त करेगी वा जिना जी वा वा जज़े बनवरी बास को दोखा देने के लिए बास से भी उपर उड़ना पड़ता है तूरिय देव सिंग इतना शातिर है कि जमीन पर रेंगने वाले खीडों की जरा सी जुम्बिच प्यूज की निगाह से बच नहीं सकती उसका भरोसा चीतने के लिए हमें एक ऐसाद मी चाहिए था जिस पर सूरिय देव सिंग के शक का साया भी ना पड़ सके हमारी किसमत अच्छी थी कि हमें करन मिल गया लेकिन याद रहे यह कतल एक हादसा लगना चाहिए एकसिडेंट ऐसा ही होगा तम्रो, क्या हो रहते हो, क्या से बाकि क्या है मेरे ठाकुर जी को ने रखा, मेरे पुजा का सामान ने रखा, ये सब क्या है आप ने तो बना किया था कि मैं हाथ नहीं लगा हूँ, अब हाथ लगा है पकर सामान को बांदने के चमतकर मुझे नहीं आता पुजी, पुजी हम नहीं जाएंगे, समझाए न बड़े पापा को, कामें जंगल में भेज रहे है पुजी तेरे बगार तो पनवास में बड़े पापा रहेंगे अरे डम रो, बड़े पापा सब चीजें गाड़ी में रख दी है न, जी, सिर्फ महीं बाहर हूँ जदा, बड़े पापा प्लीज, बेटा बिट्टू, बुजी करन, ये सिर्फ तुमारी ड्यूटी ही नहीं, बलके तुमारी जिम्मेदारी भी है मैं जानता हूं, सर ये रही पिस्टॉल, और ये रहा तुमारा नाइसस मुझे लगता है ये पेलगाडी सुन्दर नगर अगले साल पहुचेगी क्यों डमरू? अगर पहले पता होता तो एक साल कराशन साथ में लेके निकलते है अरे देखो, साइकल वाला भी हमारे आगे निकल गया चुप करो तुम लोग वो ठीक चला रहा है आरे माजी मुझे तो डर है कहीं सुन्दर नगर पहुंचते पहुंचते काजल बिटिया बूड़ी ना हो जाए अगर ऐसा हो गया तो रास्ते में कई अच्छा से ललकार देखके इनकी शाजी करनी पड़ेगी प्राम राम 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 रहा है आप बड़ी जलदी आगए आप जीप से आयकर हो याजस से हम तो सुचे तक पहुचेगी आप सत्के जावा बेभी जी आप तो बहुत बड़ी हो गई क्या करते धन्नो बहुत कोशश की लेकिन छोट ही नहीं रह सकी धन्लो, बात है कर लो को बहुत टाइम पड़ा है, पहले जीप पे से समान को उठा के लाओ, चालू, बोजा चालू, चल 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 सत्के जमा, मैं तो समझे कोई विलायती गुड़ा है, जो भी विविटे अपने साथ लेके आई है मैं विलायती, गुड़ा नहीं हूँ, थालिस हिंदुस्तानी हूँ, तु कोन है? डम्रू, यह धन्नो है, भेरा चाचा की बेटी, और धन्नो, यह डम्रू है भीबी जी, यह पर्चता भी है, यह सिर्फ नाम का डम्रू है यह गबरदार, मेरा मधा कोड़ा है ना? डम्रू, वहाँ क्या बबबब कर रहे हूँ, चलो, जल्दी से समान उठाओ भेंजी, यह ड्राइवर जी का क्या करना है, यह जीप में सुएंगे यह ड्राइवर नहीं है, इनका नाम करन है, बिट्टू के बॉडिगाड है तेरे साब ने हिफाज़त के लिए भीजा है, इनके रहने का बंदमस करते है, चल्दी हाथ लगाऊं, देखने के लिए के करन्ट लगता है के नहीं कल जुग, घोर कल जुग, हाई, सत के जावाँ फट के जावाँ कालो जा हां जी, बह जी करा नवर साथ आख रहए यह पश्ट्रेड में पड़ा हुआता क्या depressed के जवां, जी जवाँ इसके आखे बता? सिगनल तोड तोड के जाड़ा इसको बोलो स्टेशन आगया है मुरा ना दान भाल मन चान दिल की बाँ सद्के जामा बीबी जी गुट गुट मॉर्निंग गुट मॉर्निंग गुट मॉर्निंग यहां की सुबग कितने खुबसूरत है न यह पहाड की सुबा है बीबी जी महमानों को इसी तरह जगाती है सद्के जामा हेलो कौन बोल रहे जी मैं बोलाओ हालो बड़े पापा बेटा कैसे हो ठीक ठाक पहुंच गए हाँ बड़े पापा बेटा बोर तो नहीं हो रहे है नहीं बड़े पापा लेकिन आपका बाहर है मैं बहुत जल्दी आउंगा कैसा लग रहा है वहाँ बहुत अच्छा लग रहा है बड़े पापा एक मेंट अब अपना खायर रखेगा जारे पंची के अबुमे सके जामा, जरा स्टेडी लगाकर मुंडेन से मेरी चोली तो उतार दे ना कल बंदर चुराने गया था यहां के बंदर चोली चुरा थे? पहाडों के बंदर ऐसे ही होते हैं जी कैसे होते हैं जी? बेलकुल तुम्हारी तरह कजाल मैं क्या काजाल, पुतर, बितिया लग जाए अपने अंकल देखते हैं अब मिली दिलनू ठंड़ हाई रोहत कैसे हो? एस यूजल, खुद हसता हुआ, दूसरों को हसाता हुआ काजाल, अपना रोहत इतना खुशनसीब है कि सारी दुनिया के लोग इसके सामने अपना दिल खोलके रखनाते हैं अच्छा? खोलता तो मैं हूँ, लोग तो सिर्फ अपने दिल मेरे हवाले कर देते है Mr. Heart Specialist, कहीं मरीजों को ठीक करते करते हैं खुद दिल के मरीज मत बन जाना हुआ रॉषनलल जी, नमस्ते नमस्ते पहनजी, नमस्ते वो उनलु ना पठ्छा हमन दाख किते एगा रे रॉषनलल जी, आप तो जानते हैं अंकल को यहां बलाने का एक आईडिया है मेरे पास आप और मैं मिलकर, काजल को किड्नाप कर लेते हैं मुझे किड्नाप करना सारा मुश्किल है, मेरा बोडी गाड जो है बोडी गाड? जी हां, काजल के हिफाज़त के लिए तक काजल के हिफाज़त के क्या दुरूरत है? करण, यह रॉषनलल जी है हलो, यंग मैन, शेक हैंड हलो, सर् मैं क्या, ग्रिफ तो तुम्हारी बडी दुरूस्त है अगर चेरे पे मुस्कराट काम है? मेरी ड्यूटे मुस्कुराने की नहीं काजल के हिफाज़त करने की है वेल सेट, वेल सेट, आम इंप्रेस्ट, हाई, आम रोहित कभी कोई दिल की शिगायत हो, तो जरूर याद करना अच्छा मैं चलता हूँ पता नहीं कौन से दिन मेरा इंतजार कर रहा होगा और दादू, आप शायद भूल रहे हैं आपको भी टेंडर की मीटिंग में जाना है ओ, लॉस यापा काजल बिटिया, तू तो जरूर मेरे बिजनस दा रुख्जान करवा कर रहेगी जब पहने किन मेरे यह आदत होगे कि मैं अपने टेंडर मीटिंग पूल लिया तो ओक्या, क्या क्या होगा और पहन जी, अज रात नू, तुम सब दा डिनर, ना डिनर बोरामसी यह दमरू, क्यार, मेरे पांड25, बागा, बागा निकली शे pangenड़े, ढगा कहीं तुम, इसै तो नहीं ठोड़रह हो यह, तो मेरे पांड़ किसाथ क्या कर रही है ताका लगा रही थी ताका लगा रही है ताका फसा रही है हाई सत्के जावाँ देख गंदू मिरसे मजाक मत कर मुझे काजर में सबको साथ में डिनर लेने जाना है समझे I am already toilet, too late घर का गरमा गरम खाना छोड़के होटेल का ठंडा खाना खाएगा किसत के जावाँ अरे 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 वाट पिज़िए पेटाए जावाँ अरे जावाँ किज़िए जावाँ जावाँ देखा रोहेद दुनिया में इतने सारे लोग है इतने सारे नाम है लेकिन कोई एक नाम होता है जिसे सुनकर दिल धड़कने लगता है इसा क्यों होता है रोहेद वो तो मुझे नहीं पता काजल लेकिन हाँ इतना जरूर कह सकता हूँ कि दिल सिर्फ धड़कने की बाशन जनता है उसे यह नहीं पता होता, वो क्यों धरक रहा है, किस के लिए धरक रहा है? ये दिल भी क्या चीज है, रोएट ओए, रोएट पुतर, फ्रेंट काफी हो गई, अब खाना श्रंग भी हो जाए, फूड़े रहती है काफी पिछले दो केंटे से, कदम से कदम मिलाकर, कभी दो इंचे दर जब दर कभी दो उंचे दर के विलाज़ी नाच नाच है क्या? बिलकुल नहीं, नाच तो हमारे जमाने में होता था, कि खून में आँख लग जाती थी काजल पुतर, तेरे दादर जी की शादी में मैं इतना नाच था, इतना नाच था, कि हवालदार भी गोड़े से उतरकर हमारे साथ नाच ने लगा करन बेटे, तुम क्या कर रहा है, आओ बैटो ना कमान करन करन आओ करन बेटे, ये दस्ततखान एक ऐसी जगा है, जहां दो इनसान साथ बैटकर रुट्टियां तोड़ते हैं और दिल जोड़ते है और रोहित दू काजल को सुन्दर नगर की सेर कब कर राएगा ये, इन्हें दूसरों के दिल चीरने से फुरसत मिले तब ना दादू, कल ये डॉक्टर तमाम बेवार दिलों से चुट्टी लेकर इस सहतमन दिल को बहलाने के लिए एक ऐसी जगह ले जाएगा जहां कि खुबसूरती देखकर एक शेंशा अपना ताच, एक सिपाई अपनी तलवार और एक इनसान अपना दिल निगाल कर रख दे ये यहां कि सबसे खुबसूरत और सबसे ज़्यादा खतरनाक जगह है काजल खतरनाक क्यों? खुबसूरती भी तो अकसर खतरनाक होती है काजल और वो जो तुम नदी देख रही हो न, अपना महिवाल था न, महिवाल उसकी गल्फरिंट सोनी उसी नदी पर बेचारी एक कच्छे घड़े पतेयर के गई और डूब के मर गई अरे सहरवेट क्या, शीर फूलिश गल, सोनी को सुमिक से ख लेनी चाहिए थी कम से कम डूबने से तो बच जाती रोहेट, आप गड़ गड़ यू, गड़ गड़ यू करन, एसे केसे देखरें? क्या होगी अदमे करन? बोलो हाँ क्या हुआ भाई, कहा खो गए? कुछ नहीं यार, तुम्हारी आखे बड़ी अजीब है ऐसी आखे या तो किसी दीवाने की होती है या फिर किसी कातल की तुम्हे क्या रखता है? भाई, पास आने से डर रोहित, एक बात बताओ अगर कोई लड़का किसी लड़के को लिफ्ट न देगा तो लड़की को क्या करना चाहिए? वरी सिंपल, किसी और लड़के से लिफ्ट मंग ले भी चाहिए यह इंपॉसिबल मेरी सहली की जिंदेगी का सवाल है और तुम तुम इतनी लव स्टोरीज पढ़ते हो, बताओ ना The whole thing is very simple, काजल अपनी सहली को बोलो की कोई problem create करे Problem? ऐसी problem की लड़के को लड़की से हमदर्दी हो जाए एक बार हमदर्दी हो गई तो सौ में से नबबे मौको पर हमदर्दी प्यार में बदल जाती है एक एक रिचीए, यह क्या कर रहियी एक? You see Dumbru, ना मेरी worldwide College一點 अगर मैं बताँ तो problem, अगर नहीज बताँ तो problem जब तक मेरी बड़लम उसकी problem नहीं зाती, पर मेरी बड़लम नहीं और उसकी problem ये और उसकी problem नहीं One, very big problem मगर इस problem में इस भें ढरे बहल की करें! बाचियू! करें! करें! वाग क्या देख रहा हो खड़करे, देखते नहीं काजल के जिन्द की खत्र में है, जाओ जाके काजल को बचाओ, जाओ जाओ जाओ, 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 ज फ्सकोे बाफ़ि kisses फ्सकोे अपती लोग हुआ हाई अरे क्या बच्चों की तरह चीख रही हो, अभी तखना दो मिरट पे चलांगे लगाने लगोगी, और याद रखना, आगे से बैल को अपने पीछे नहीं आगे भगाना, पर रोहित, मेरा दिल जोर-जोर से धड़क रहा है, कहीं मेरा हाट फेल न हो जाए, लड़कियों का द पापा, कैसी हो बेटा, हम बिस्तर में हैं, क्या हुआ, हम गिर गय थे बड़े पापा, कहां, कैसे, करन कहा था, भुलाओं से, बड़े पापा हम ठेक है, हमारी गले दे थी, don't worry, I'm fine, हाँ बेटा, तुम्हारा वहाँ दिल लग गया है ना, लग रहा है बड़े पापा, हम तुम्हारा दोस्त, तुम्हारा खयाल रखता है कि नहीं, बहुत खयाल रखता है बड़े पापा, तुम्हें पसंद है, हाँ बड़े पापा, पर बोलता तो बहुत कम है, हसता तो बिलकुल नहीं, बेटा, तुम तो पत्थर में भी जान डाल सकती हो, उसे हसना भी सिखा सिखा देंगे बड़े पापा सब सिखा देंगे आप भरोसा रखे हसना बोलना तो क्या उसे नाचना गाना भी सिखा देंगे पर आपका बारे बड़े पापा हमें जरूरी बात करनी है हाँ तो फोन पर बोलो ना बेटा फोन पर नहीं बड़े पापा हमें शरम आती है आपको यहां आना पड़ेगा ठीक है ठीक है मैं आउँगा भाई हल्दी वाला दूत पीलो थीक हो जाओगा पूजे यार ओन लाइए बिट्टु प्लीज जिद मत करो अच्छा अंटी मैं चलता हूँ बाई रोहित केट बल सून करन में साथ चलो कुछ दवाईय देनी है यार करन तुम्हें लड़किया समझ में आती है मैं कुछ समझा नहीं कमाल है लड़कियों का कहती कुछ है मतलब कुछ और होता है पूछती कुछ है सुनना कुछ और चाती है मैं कई लड़कियों के दिल खोन के देख चुका हूँ लगते सब नॉमल है अगर होते नहीं मुझे इस मामले में कोई तजर्वा नहीं लगी चाप बीबी जी लगता है आपर किसने जाद उटोना कर दिया है लाई में आपकी नदर उतार देती हूँ इस रोब का कोई इलाज नहीं धन्नॉ है रे हाई सत के जवाँ कौन कुछ नसीब है वो इसने मेरी जान बचाकर मेरी जान लेली सक्षी, तो फिर मैं आपको कल चूडियों वारी मंदिर में लेचलूंगी कितनी प्यारी प्यारी चूडिया है धन्नॉ बीबी जी यह तो मुरादों वानि चूडियां है इस मंदिर की यही तो मांता है कोई लड़की अपने पसं की चूडिया लेकर देवी के चरणों से पवित्र करके पहने और जिस लड़के से वो प्यार करती है वो उन चुडियों को छूले तो समझो, चटमंग नी पढ़ ब्या सकी जावा हमें चुडिया चाहिए धन्नो कौन से रंग के दू? सभी रंगों की बिट्टू, यह प्रशाद सब को बान दू बैरु सिंग, चल दी करो यार, बहुत भूख लग रही है रोहित, यह प्रशाद है, खाना नहीं सेम तिंग काजल करन ले लो यार यह प्रशाद समझ के दे रही है, तुम मिठा ही समझ के खालो, सिंपल हा बतुम मिठा eपसरा बत्चक यथ हा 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 थे दीड़ सर्क परशाद हा बत्चक बत्चक बत्बald बत्चक बत्चक हा! हा! दो दो खड़ा! हुआ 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 है हुआ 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 है बेमान प्यारे बड़ जलम कियारे छोटी सी उमर में ये दर्द दियारे बेमान पियारे बड़ा जलम कियारे छोटी सी उमर में ये दर्द दियारे जिसका इलाज नहीं कोई यो रब्बा मुझे रोग भोलोगा जिसका इलाज नहीं कोई यो रब्बा मुझे रोग भोलोगा बेमान पियारे बड़ जलम कियारे छोटी सी उमर में ये दर्द दियारे जिसका इलाज नहीं कोई यो रब्बा मुझे रोग भोलोगा जिसका इलाज नहीं कोई और तो तुझी रुग बोलगा चुप गया प्यार कातार में जान है मेरी बस मुश्किल में मुझे कुछ प्यार नहीं करना था यू बे मौत नहीं मगना था सारा कसूर है तेरा तु मुझे को पसंद गया सारा कसूर है तेरा तु मुझे को पसंद गया हुआ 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 है जुक गए कि मुने ना कजरारे मर गई है मैं शर्म के मारे जुप से प्यार के जादू चल गए हम दोनों के नाम बदल गए बन गई तू महभूबा मैं तेरा महभूब बन गया बन गई तू महभूबा मैं तेरा महभूब बन गया बेमार की आरे बन जुल्म की आरे छोटी से उमर में ये जर्द दियारे जिसका इलाज नहीं कोई यो रखता मुझे रोग भू लगा जिसका इलाज नहीं कोई यो रखता मुझे रोग भू लगा करनो ये तुम एतर मुढ के देखता भी नहीं प्यार क्या खाप करेगा अरे सत्के जावा बीवी जी करेगा जरूर करेगा आप भगवान का नाम लेके एक से बारा तक एक ही सांस में बोल दीजेगा अगर बारा खतम होने से पहले उसने मुढ कर देख लिया तो समझ लीजेगा सत्के जावान अच्छी ठीक है एक तो तीन चाथ पाच्छे तात आठ नो जावान तस गैरा धन्नो सवा गैरा साड़े गैरा पॉने बारा पाजी फलटके जेख़े तो पूरी के बार अब बच जाएंगे पाजल अभी जिन्दा है क्यों इसे मैं उसकी खुशकिसमती समझू या तुम्हारी नाकाम या भी मुझे सही मौके का इंतजार है मैं और इंतजार नहीं कर सकता उसका कल कभी नहीं आना चाहिए सुशन्यद्रगार प कमाल के जागई है यहां हर देव कोईंट है कहीं पर शंसेट पोईं द्रुट उर डंब रूं में तो सुसाड़ पोईंट बीबी所 है अब यह किसकी आवाज है यहमा के आवाज है बीबी जी कमाल की जगह है यहां इन तो है कहुंन को पोईंट है कहीं पर बीबी जी धन्लो यह किसके आवाज है कि यह मईंख के आवद है बीबी जी लोπα हमаже receive इस बार की लडकी महा जिसे उस पार की लड़की से प्यार हो गया था नगर दोने गाउमें दुश्मन नी थी, गाउवालों को उनका प्रेर कबूल नहीं था, एक रात जब महुँ अपने आशिक से मिली उस पर पहुंची, तो गाउवालों ने इसे माल डाला, माल डाला? वो रोती रही, मुझे कुवारा नहीं मरना, एक बार अपने मांग में अपने आशिक के नाम का सिंदुर बर लो, दिल चाहे माल डालना, मगर जालिवों ने एक न सुने, फिर, फिर लड़के में जब अपनी महुँआ की लाश को देखा, तो वही पुचीखा और ठेर हो गया उसके बार, उसके बार दोनों की मजारे यहां बना दी गई, कहते हैं, आज भी इन वादियों में महुआ की आवाज गुचती रहती है, प्यार करने वालों का ऐसा अंजाम, धन्नो, हम इन मजारों को देखना चाहते हैं, सत के जान, क्काहते हैं अंजाम पर दोगे। ते दम्रू का चो लागया? मेरा निकजिया तोता में, देखो किंज खिलोता में ह। दर गई? आथ जाओ दरातों में सची जाओ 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 युड़ युडल जाओ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हाँ हाँ कर दो हाँ कर दो बाद फ़कु बचालो आप उसे के लिए बताले ज़ा भाद के लिए बता उसे जाओ या अनल पया जाओ परहां लुगा लुगा। उना। टे वे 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 तार का वे वे वे! कर दो ! हुआ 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 था? कि अवा ङए हुआ हुआ हुआख यगी ट была हुआ हुआ eventu Commission कि अरो या उडे yगी कि अरो इसचे मूएAmerica कि अरो में आहर ुंप О了 पज़। खुख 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 खुख। जढने मैंकि मैंकि हुग इस फिर सुखे हुआं eh 熊हलो चाहलो! करल चाहलो! हच लुट अज भूँ लुट अ लुट अंर की लुट जुट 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 लुट लुट हाथ देखाओ मेरी जान बचाना तुमारी बहादुरी थी लेकिन जखम को जखम नहीं समझना भादुरी नहीं बेवकुफी होती है तुम्हें पता है कभी-कभी छोटे से छोटे जखम भी वक्त पर ना इलाज करने से नासूर बन जाते हैं जान भी जा सकती है अब तुम सोचोगे तुम्हारी जान गई तुम मुझे क्या एक बोडी गार जाएगा दूसरा आएगा और अगर तुम ये समझते हो तो तुम से बड़ा बेवकुफ इस दुनिया में मुझे नहीं मिलेगा और मुझे चाहिए भी नहीं तुम काफी हो काजल ये खेलने की चीज नहीं है जान चाह सकती है जानती हूँ और ये भी जानती हूँ कि तुम मेरी जान लेने आये हो कहना क्या चाहती हूँ वही सच यो दिन रात तुम्हारी आँखों में देखती हूँ वो सच, जो तुम कहना चाहते हो, अगर कहना ही पाते हो. कौन सा सच? यही, कि तुम्हे अपनी जान से ज्यादा मेरी जान प्यारी है. इसी सच ने तुम मेरी जान ले ली, करन. और मैं मर गई. तुम बागल हो गई हो. तुम गातल, मैं बागल. जोड़ी अच्छी रहेगी न. मेरे खैल से हमें वापस चलना चाहिए. अब कोई वापसी नहीं करन. मैं यहां महवा की मजार पर यही कसम खाने आथी तुम्हारे सामने, कि हमारे प्यार का अंजाव, यह मजारे नहीं, विवाग की वेदी होगी. देखोंगी मैं ढूब के, देखोंगी मैं ढूब के, शादे के बाद मैं मर जाओं तो हम नगे, कवारा नहीं मरना, कवारा नहीं मरना, साहिल पे वैठिके दर्या के दूफान का, नजारा नहीं करना, कवारा नहीं मरना, यह लाज का कुंगत भोलूगी, यह बात मैं सबसे भोलूगी, यह लाज का कुंगत भोलूगी, यह बात मैं सबसे भोलूगी, मेरे घरवालों चुक रहने का तुम मुझे, इशारा नहीं करना, कवारा नहीं मरना, चाचुट की भर सिंदूर मता, चल्दी से मेरी मां सजा, मैं मर गई दो लेके मेरा नाम सू, पुकारा नहीं करना, कवारा नहीं मरना, पानी में आग लगानी है, इस दिल पर जो जो पानी में आग लगानी है, पानी में आख लगानी है, इस दिल पर चोट भी खानी है, असना है रोना है जीना है दिल खाम से, गुजारा नहीं करना, कमारा नहीं मरना दिल का अर्मान निकल जाए, फिर चाहे जाए जान में खर जाए, दिल का अर्मान में खर जाए, फिर चाहे जान में खर जाए, ओ दुनिया वालों तुम दो दिलों को जुदा, खुदारा नहीं करना, कमारा नहीं मरना कमारा नहीं मरना कमारा नहीं मरना कमारा नहीं मरना मुझे प्यार नहीं हो सकता, वैं प्यार नहीं कर सकता, यह थोका है, काव है अगर यह काव है, सपना है, तो मुझे इससे लड़ने की जिरुवत क्या है, मेरे अंदर कौन है, जो मेरे खिलाफ बगावत कर रहा है मेरे दिल नहीं पेरा दुश्मत क्यों बनता जा रहा है, क्यों मैं उसे सब कुछ बता दूगा, वो मुझे से नफरत करने लगेगी, तभी, तभी मुझे मुक्ती मिलेगी, सब कुछ बता दूगा मैं, सब कुछ मैं तुम्हारी जान का सौधा कर चुका हूँ, मैं यहां तुम्हारी हत्या करने आया था गरन, तुम भी जाग रहे हो, हमें भी नीन नहीं आई, शायद इसे को प्यार कहते है, है न? काजल, मैं तुम से कुछ कहना चाता हूँ पहले पसीना तो पोँच लो, लगता है किसी से लड रहे हो मैं वो नहीं हूँ जो तुम मजे समझती हो हम जानते हैं क्या जानती हो तुम प्यार सब बता देता है यह नहीं भी प्यार है काजल, मैं तुम्हें कैसे समझाओ यह मजबूरी भी प्यार है इसे पढ़ लेगा मैंने इसमें अपनी सारी असलियत लिखती है हमने तुम्हारी आखे पढ़ ली हमें कुछ नहीं पढ़ना काजल असली करण इस कागस में है करण हमारे दिल में है अब तुम भी कबूल कर लो करण कि तुम्हें हमसे प्यार है मुझे जो कबूल करना है वो सब इस कागस में धर्च है हम तुम्हारी मुझे सुनना चाते है नहीं, कभी नहीं अगर कबूल नहीं कर सकते हो कि तुम हमसे प्यार करते हो तो लो, हमने एक आखस भाड़ो अब तो तुम्हें अपने मुझे कबूल करना ही पड़ेगा तुम्हारे इंकार में इतना जुनून है तो इकरार का आलम क्या होगा तुम यहां से चली जाओ काजल कहां कहां से निकालोगे हमें करन सीनी में जिस रफ्तार से गोली उतरती है उससे ज्यादा रफ्तार से प्यार यह नफरत है प्यार से यह नफरत भी प्यार है यह नफरत भी प्यार है और प्रामायंड जैसे गरंथ की रचना की बोलो सियावर राम चंदर की जैए जैए करन तुम भी आओ हाथ आगे बढ़ा अरे बंदवालो यार कोई हत्कडी थोड़ी है हाँ पुतर ये तो हत्कडी से भी ज्यादा मजबूत चीज आगी हत्कडी नू तुसी चापी नाल खोल सकते हो इस जी कोई चापी ही नहीं एक दफा बांद दिया न तो बंद गए ये मौलिभी कितने प्यारे चीज है देखने में तो सिर्फ एक रंगिन धागा है लेकिन इसमें कितने दुआएं, कितने मिन्नते, कितने शक्ते बंदी हैं जिसके हाथों में बन जाए उसका कभी अमंगल नहीं हो सकता और उसके हाथों से भी कभी अमंगल नहीं हो सकता देखा काजल, अपने देश में हर चीज का मीनिंग है जो अपने आप से लड़ता है, वो हमेशा हार जाता है तुम ये जंग हार चुके हो, करण नहीं, हर्गिस नहीं तुम अपने आप से जूट बोल सकते हो, करण हमसे नहीं, ये जूट नहीं, सच है Look at me, हमारी आखों में देखो और कहो कि तुम्हें हमसे प्यार नहीं गाजल बोलो, करण काजल, मैं मैं कुछ नहीं जालता जो तुम नहीं जानते हैं, हमारी जुड़िया जानते हैं तुम्हारे सिवा सारी कायना चांते है, तुम्हें हमसे प्यार है। नई, नई, मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूं। फिर ये कौन है, जो तुम्हारी आखों से हम पर हल्की हल्की बहार की तरह बरस रहा है। फिर ये कौन है, जो हमें देखकर तुम्हारी रोम रोम में किरन की तरफ फूट रहा है। फिर ये कौन है, जो हमें छूने के लिए तुम्हारी उंग्लियों में तडप रहा है। वो जो भी है, मैं उसे खत्म कर दूँगा। जिससे तुम खत्म करना चाहते हूँ, वो तुमसे बहुत बढ़ा है करन, वो तुमसे ज्यादा ताकतवर है, उससे पहाडों को चीर कर दूद के दर्या निकाले, उससे तपने रेगिस्तान को अपने नंगे पैरों का महरम बनाये, उससे टकरा कर पथर भी तूट गए, वो आशिक है गरन, आशिक मुझे नफरत है उससे क्योंकि तुमें प्यार है हमसे, कबूल कर लो गरन, कि तुम हमसे प्यार करते हैं मर जाओंगा, लेकिन कबूल नहीं करोगा ऐसी कसम मतलो, जो तुमने पहाना सको तूट जाओंगा, लेकिन कसम नहीं तोड़ूंगा तो हमें भी इस नदी की कसम, हम तुमसे कबूल कर वाकर रहेंगे ये सोनी महिवाल की नदी है, प्रेमियों के लिए इसका जल गंगा जल से भी पवित्र है आज इस जल को, हम अपनी हटेली में उठाकर सौगन खाते हैं अगर हमारी हटेली का जल गिर जाने तक, तुमने कबूल नहीं किया तो हम समझेंगे, हमारा प्यार जूटा है हम इस नदी में कूटकर अपनी जाम दे देंगा इस जिल की एक एक बून में हमें अपनी एक एक सास रखते है और जब तक ये जल हमारी हादेनी पर है, हमारी जान हादेनी पर है जुद आखाया जुद आखाया जब तक एक एकाई जदंगे एक एक सास रखत्यों पर तक एक में एक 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 सास खब जब दो है कर घर री आर जादू एड मिन कर भा है कर दो है आर है है आर अ कर दो है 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 जान हो मेरी जान, जान हो मेरी जान, मेरी जान मेरे सीने में तिरा दिर ठरके, तिरे सीने में मिरा दिर अलग अलग अब जीना है मुश्किल, मरना है आसा मेरे सीने में तिरा दिर ठरके, तिरे सीने में मिरा दिर अलग अलग अब जीना है मुश्किल, मरना है आसा जान, मेरी जान, मिरी जान मेरी जान, मेरी जान कर दो चलाइब। चुक रहके खामोशी से मैंने तुझे बुकारा भी कभी कभी इन आँखों से मैंने किया इशारा भी मेरी शार मेरी नहीं सबजी, में कैसी नादा जाँ, मेरी जाँ, जाँ, मेरी जाँ, मेरी जाँ जाँ, मेरी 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 जा तेरे नाम से ही मुझे को दुनिया वाले जानेंगे तेरे नाम से ही मुझे को दुनिया वाले जानेंगे तेरी सूरत देखके अपने लोग मुझे पहचानेंगे मैं तेरी पहचान बनोगी तू मेरी पहचान जान, तू मेरी जान, जान, मेरी जान इस दुनिया की नजरों से, हमको दूर निकलना है लेकिन तुझ तो याद रहे, हाथ पकड़ कर चलना है इस दुनिया की नजरों से, हमको दूर निकलना है लेकिन तुझ को याद रहे, हाथ पकड़ कर चलना है यहां तलक तो ठीक थागे, रस्ता है अंजान जान, मेरी जान जान, में तेरी जान, तेरी जान मेरे सीने में तेरा दिल धड़के, तेरे सीने में मेरा दिल अलग अलग अब जीना है मुश्किल, मरना है आसान जान, मेरी जान जान, मेरी जान, मेरी जान जान, मेरी जान, मेरी जान मेरे खंजर मेरे सिने में पत्यारा आशिक हो गया का अगदर नाजम अब काजल की मौत एक हाथषा नहीं अंदःकाम हो का इन्तकाम अवा कालू टेरे को दूद निकानबे के वास्ते बोला था नहीं गोंबा था इंदर अच्छा द५्ध कर लिया अंदर अंदर धंण अ इसके अंदर दरण जी, वापू? तू अंदर क्या कर रही है? मेरे सुई है ने वा गुम हो गई है औरमे तो 5 दुखकी लड़की है। इसकी चीजें जब से इकाड भूता आये वाब गुम होने लगी है。」 कभी इसकी सुई गुम हो जाती है, कभी इसकी चोल ही गुम हो जाती है, कभी पाओं की पाइल गुम हो जाती है आपन जी, बिल्कुल अपनी माँ पे गई है, इसकी तो चीजे गुम होती है, बहुतो चाचा राते खुद ही गुम हो जाती थी, सुई गुम हो गई है जंग लगी हुई बिगडी मशीन है हमारे अच्छे कारे में बादा डलता है साले हराम जादे तेरे को छोड़ूगा नहीं अब एक कबाब में की फैक्चर हड़ी सडाववा टेप रिकॉडर ये तेरा असली बाप है क्या मेरे को तो बिल्कुल नहीं रखता है इसको बाद में ने पढ़ता तो अंदर आजा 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 उसकी आँखों में एक आशिक का चुनून है उसे मौत का भी खौफ नहीं वो अपनी चान देकर भी काजल की हिपाज़त करेगा हम एक करन से भी ज्यादा बेरहम कातल चाहिए जिजा जी दिलावर सहरत पार का अतंक वादी है उसके राशुकार में इतने कतल इतने डाके इतने रेप के केस दर्ज़ है क्योंसे आदमी नहीं दिलिंग मशीन कहते हैं दिलावर मात और दिलावर बताकर नहीं आते काम काजल की मात केमत जो तुम चाहो जी जाजी करा ने वो भी मरेगा क्योंसे वह भी मुड़ा इतने हैं वह बाइक्षक्त क्योंसे विरूर खिरूफेश्ट सागर से धर्ती, धर्ती से पर्बत, पर्बत से उचा गगन, उचा गगन से आर नहीं कोई, बेग रब दूजा सजनू सागर से धर्ती, धर्ती से पर्बत, पर्बत से उचा गगन, उचा गगन से आर नहीं कोई, बेग रब दूजा सजनू रब से सजन से जूत नहीं बोलना, और किसी से दिल का भेद नहीं खोलना और किसी से दिल का भेद नहीं खोलना अजाओ, आए, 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 साथ नकिरप, समयime केशा, फिर कुर देनी साथ, साथ, क सूलो으니까 Ouiī oneृ साथ, साथ, को सोलो क कर बैखी प्वाद नराल मेरी कौन है वो कौन है बोलो सही जीला जीला उसका नाम नहीं बोलना और किसी से दिल का भेद नहीं खोलना और किसी से दिल का भेद नहीं खोलना इस प्यारे की आगे सुनो कुछ से कहानी जो बन में आई किसकी जवानी जो बन में आई किसकी जवानी शर्मी लेका खस्तानी चाल उसकी निशाने तू तो नहीं वो लगी दिवानी यू भूर की देखो मेरी औरना और किसी से दिल का वेद नहीं खोलना रब से सजन से जूत नहीं बोलना और किसी से दिल का वेद नहीं खोलना ये मौसम है गीतों का मनमीतों की प्रीतों का आज के दिन का मेला है कल पानी का रेला है जाने क्या ले जाएगा जाने क्या दे जाएगा चल ओ धोली धोल बजा कब क्या हो जो किसे पता क्या है झाल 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 भाई साफ भाई साफ रुकमनी क्या हुआ जिल्दी चलिए भाई साफ यहां अनर्थ हो गया है अरे पर क्या हुआ कुछ बोलो तो सही काजल मेले में गे थी वहां गोलिया चल गई मेरी मेरी काजल चीक तो है काजल के कहीं पता ने चल रहा है भाई साफ गरन कहा है काजल के साथ था वो भी लापता है वो भी लापता है तुम होसरा रखो मैं आ रहा हूं हुआ! झाल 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 काजल को कुछ नहीं होगा दादू काजल तो मासूम है और मासूम की तो भगवान रक्षा करता है काजल करता है एक यक यकरूँ हमारी खादर नहीं हाथ चला लिए हत्यारे के हाथ थे अच्चा हुआ चल गए इनके साथ मैंने अपने सारे पिछले कर्मों का दास अंसकार कर दिया हत्यारे के हाथ यह तुम क्या कह रहो करें कहदर कि यह सब जूट है यही सच है यही मेरी असलियत है अगर आज न कहपाया तो फिर कभी नहीं कहपाऊंगा मैं तुम्हारी हद्या करने आया था है रखवाला कातल नहीं हो सकता वो एक वरेब था तुम्हारे करीब बहुचने का असली मकसद तुम्हे कतल करना था क्यों करन क्यों हमसे तुम्हारी क्या दश्मनी थी ना मेरी तुमसे कोई दश्मनी थी ना तुम्हारी मुझ से लेकिन जिन लोगों की तुमसे और तुम्हारे बड़े बापा से दुश्मनी है उन लोगों से मैने तुम्हारी सिंधगी का सौधा किया था वैसे लिए थे बैनने हमें यकीन नहीं होत歲 हमें बिलकुल यकीन ही होतज आखर इसकी क्या चूरॉरत थी जरूरत, जिन्दगी जब सब रास्ते बंद कर देती है, तो किसी भी क्यों का जवाब नहीं रहता, जिन्दगी ने मेरे लिए भी सब रास्ते बंद कर दिया थे अगर हम इने यहां रखते हैं, तो दूसों की जिन्दगी को खत्रा पैदा हो सकता है, इन्हें छूत का बेंकर रोग लग चुका है, इनकी सेहत के लिए और दूसों की जिन्दगी के लिए ने अस्पता ले जाना ज़रूरी अच्छा होगा आप इनसे अलगे रहें, वजना आपके जिन्दगी को खत्रा हो सकता है, यह जिन्दगी भी तो इसी की है मेरी दुनिया मेरी माँ से ही शुरू होती और मेरी माँ पर ही खत्म हो जाती, मेरी परवरिश के लिए वो अकेली औरत सारी दुनिया से लड़ती रही, मुझे तूट पिलाती रही, और खुद सखमों का जहर पीती रही मेरी उम्रों उसके चेरे पर चुर्णियां बनती गई, वो मेरे लिए बड़ी बड़ी किताबे लाती, ताकि मैं पढ़ लिखकर बढ़ा आद्मी बन सकूँ लेकिन उन किताबों को करीदने के लिए वो हर तकलीफ, हर मुसीबत परदाश करती रही तजाने कबसे बिमार थी, लेकिन उसना मुझे कभी पता नहीं चलने दिया, कहीं कोई ईश्वर था, जिसे सब पता था, जो ये सब देख रहा था, फिर भी चुपता, थीरे थीरे जखम नासूर बन गए, और ईश्वर देख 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 मा, मुझसे पताश नहीं होता बेटा, मुझे बार क्यों नहीं डालता भगवाद, ऐसा मत बोल मा, तू चल्दी ठीक हो जाएगी, जिना मुझे, भाई साब, भाई साब डॉक्टर साब कब आएगे, मेरे को नहीं मालूँ, सिस्टर, क्या है, सिस्टर, मेरी मा बहुत तकलीफ में, इतना तकलीफ का ख्याल है, तो सरकारी अश्पतल में क्यों लेकर आएगे, मेरा गणा खोटे, मुझे मुझे मिल जाएगी, और तुझे भी, मा, मा, डाल, तुशी, मा, मेरी मा मुट से बहुत मांग रही थी, ता मैं उसे बहुत दे सकता था, नहारा, उनको जो मिमारी लग चुकी है, उसका इलाज बहुत महेंगा है, अगर अपनी मा की जिन्दगी चाहते हो, तो वो इंजेक्शन ले आओ, जिसे तुमारी मा के दर्द को छुटकारा मिल सके, इंजेक्शन मेरी मा की जान बचा सकते थे, लेकिन इंजेक्शनों के लिए चाहिए था पैसा, बहुत सारा और बहुत चल्द, जो ना तो तुमारे बड़े बापा की नौकरी दे सकती थी, और ना ही मेरे आधर्श, इधर दर्द बरदाश्ट से बाहर होता जा रहा था, औ इसे मा कहते हैं, मेरा इश्वर मर गया, और जब मेरा इश्वर मर गया, तो मुझ पर इंसान बनने की सिम्मेदारी भी नहीं रही, और मैंने अपने हाधर्श, अपनी इंसानियत, अपना इमान बेज कर तुम्हारे दुश्मनों से तुम्हारी जान का सौधा कर लिया, मैं तुम्हारी मौत बन कर रहा है था, लेकिल तुम मेरी सिंदगी बन गई, मैंने कातल को मार दिया, काजल, मैंने कातल को मार दिया, अब सिर्फ करन है, जिसकी सिंदगी का एक ही मकसद है, तुम्हारी सिंदगी की इफासद, मैं तुम्हारे दुश्मनों को एक एक करके खत्म तुम्हें जिसे खत्म करना था, तुम कर चुके, अब तुम किसी को भी नहीं खत्म करोगे, किसी को नहीं हम दोनों बड़े पापा के पास जाएंगे, हम उने सब कुछ पता देंगे, बड़े पापा को अपने दुश्मनों से निपतना आता है करन लेत उस मच को यह और नहीं, बलगिन दो भॉआ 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 पुच्छोर के रहा हुआ मेगास का दिया चलाग किसी ने तुम्हे पत्थर से तेवी बनाया ये दिया मेरे करन की इसांस है मा ये दिया पुचकर तो मेरे आस पुच जाएगी सबान पुचकर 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 जोड़न् Anytime ये ओ, ये जा हुआ लचकर पुचकर ने पुचकर व्ध तुम्ह tap जलें दोदाएो! काचल गचल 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 हों गई काचल! गचलो गचल गचल कुहुुत करें, तुम ठीको करें, तुम ठीको, तुम ठीको, तुम ठीको यह तुमने क्या किया? मैंने तो तुमारे प्यार की महंदी अपने हाथों में रचा ली काजल, आप हमें कोई चुदा नहीं कर सकता, कोई नहीं भाई साथ, क्या हो गया भाई साथ, काजल का कहीं पता नहीं मेरी बच्ची को कुछ नहीं होगा, रुक्मनी, तुक्षे करमातर मैं आ गया हूँ ना, करन का कुछ पता चला? ना, मेले के बाद उसका भी कुछ पता नहीं चला वह सकता है काजल को बचाने के लिए उसके पीछे गया हूँ वैसे पुलीस चानवीन कर रही है पहरो सिंग करन को रखा कहा था? वहाँ आउट होस में रखा था जी एक मिनट मेरी बच्ची और गातिल के हाथ में काजल, काजल पुलिस रूप जाओ आप लोग हमें ढूण रहे थे ना? श्लीस हमें मेरे बड़े पापा के पास पहुचा दीजे बजय की बजहे बजय है बजये फंटास्टिक थराचो! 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 कर दो आइच्एंप दोच्ची लिलाओं मेद आपस्टी लिए दोओगाँ जाएगाँ निर्टे लिलाओगाँ आपस्टी कोच्षास्टी जाओगा अजाएगा धुछ्छ। झाल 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 एक दाल झाल करदो अज़ अज़ ऌॉँ जव झारए बड़ दया अजर सबस्ध़ाओ आज़ खुझभाओ भॉवड़ अज़ दिज़ झार सिझा अज़ खुझभाओ भॉवड़ शच्छ प्रजब आज़ पज़ च्छिए फॉज़ अंज़ ज़ बनों दो आप तेरी लाश हवाले करूगा अब शबस तेग दो हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ हुआ जब हुआ नाहु टे ठाहुआ! भड़ दाश्मक्षे! ट्स दुमू! नाहुआ! बड़ था दाश्मक्षे! नाहुआ! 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 . . . . . . खर्णकु, जाल, बखर एकुफ turning सर, हमने इसी जगह पर आखरी बार करण को देखा था, हमारे आदमियों ने इस पर गोलिया में चलाई, मगर वो भाग निकला और मेरी बेटी काजल, काजल तो उसके साथ नहीं थी सर, सर, क्या है, हरीपूर ये लाके के जंगल में एक लड़की की लाश मिली, कहा है, सर लाश उस तरफ है, सर, कहीए आपकी, नहीं, पेरी काजल जंदा है, पेरी काजल जंदा है, पेरी काजल जंदा है, पेरी काजल जंदा है, कि मैं अपनी बच्ची की तलाश में हुझसाई! पता नहीं किस कलमुए की नजर लग गई है हमारी बच्ची को हमने जैसे सुना कि वो कमीना बाडी गार्ड हमारी बच्ची को अगवा करके ले गया है तो हमसे निवाला गले से नहीं उत्रा जाने कौन सी अशुक गड़ी में वो बारी गार को रखा था भाई साब ने बगवान जाने वो हमारी फूल जैसे बच्ची के साथ क्या क्या कर रहा होगा नास फीता तू फिकर मत कर भेहना एक बार वो हराम जादा मिल जाए तो बड़े जीजा जी उसको देखते ही गोली से उड़ा देंगे काजल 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 कजल काजल काजं Cyrus काजं ऐसा ना हो हम खो जाएं इस प्यार की आख मिचोली में चल कुछे बिठा के ले जाओं मैं दो नैनों की डोली में हम ऐसे करेंगे प्यार की दुनिया यार हरे यो जीए मरेंगे यार की दुनिया यार करे यो जीए मरेंगे यार की दुनिया यार करे क्यार समंदर से कहरा सब लोग कहते हैं किसी दुश्मन को भी ना लगे ये रोग कहते हैं हम से महले कितने इस प्यार के मारे इस इश्द के दर्या में बस डूर गए सारे कर जाए किसे हम ला की दुनिया यार करे कर जाए किसे हम पार की दुनिया यार करे यू जीए मरेंगे यार कितनी आ यार करे कर जीए कर जाए कर जाए झाल झाल प्रेम कहानी का अंजाम लिख डाले इक तुझे के दिल पे हम नाम लिख डाले अपनी प्रेम कहानी का अंजाम लिख डाले इस प्यार में सारी दुनिया को भूल के कर ले बाते दो चार के दुनिया याद करे कर ले बाते दो चार के दुनिया याद करे यूजी ये मरेंगे यार के दुनिया याद करे हम ऐसे करेंगे प्यार के दुनिया याद करे हम ऐसे करेंगे जार के दुनिया यार अरे यूजी ये मरेंगे यार यूजी ये मरेंगे यार के दुनिया याद करे यू जी ये मरेंगे यार कि दुनिया या करे आजान बड़े पापा आव बिदा हम अपने बड़े पापा की पास रचर तू सामने से काजन उिए गोली चला दिया को मैं मौत से भागने वालों में से नहीं हूँ और पापा से बाख्च दीजे, इसे कुछ ने किया बड़े बापा, ये मुझ्रम है, और सूरिये देवसंग ने आज तक किसी मुझ्रम को नहीं बख्षा, मैं मुझ्रम हूँ कमिशर सहाब, ये जानते हुए कि आपका कहर मुझे जीने नहीं देगा, मैंने ये जर्म किया है, ये भी जानते हुए के भागने के लिए मेरे पैरों के नीचे जमीन नहीं है मैंने ये जुर्म किया है और मेरा जुर्म मेरी मुहबबत है नहीं तेरे जुर्म की सजा सिर्फ मौत है मौत के साथ सिर्फ सिंदगी खत्म होती है मौहबबत नहीं इसकी मौ आपकी भी शिकस्त होगी बड़े पापा, क्योंकि ये बाप की जान, इसकी भी जान है ये तू क्या कह रहे है मेरी बच्ची, तू पागल तो नहीं हो गई है, तू भी दुश्मन की बातों में आ गई कमेशनर सहब, आज मैं आपको बताता हूँ के दुश्मन कौन है, दुश्मन को तो आज मैं मिटा दूँगा रुख जाओ काजल, काजल रुख जाओ, रुख जाओ काजल काजल को वो ले गया, और बड़े जिज़े जी को छोड़ दे गया आप ही तो उसे रखवाला बना कर लाए थे ना भाई साब, जिंदगी में पहली बार सूर्य देव सिंग ने धोका खाया है, एक बार वो मेरे हत्ते छड़ जाए, मैं उसकी रग रग से उगलवा लूँगा, कि किस के कहने पर वो मेरी बच्ची को मौरे की तरह इस्तमाल कर अधि cricket प्या होता जी जा जी अगर करन सूर्य देव सिंग के हत्ते लग जाता और बता देता कि काजल के कटल के पीछे हम लोगों की साजिश है, लोगों को नहीं छोड़ता, आप बरबाद हो जाते हंका सत्या नाच हो जाता, आपकी सारी उमीदों मा पानी फिर जाता जी हाँ दूरिय देर सिंग पहले आपकी फिर हमारी छोटी छोटी भोटिया करके कुट्टों को खिला देता जिला जी यह सोचकर मेरी घड़े घड़े बज जाती है पनवारी जब औरत बाजी खेलती है तो उसके हाथ में जितने पत्ते होते हैं न उतने ही उसकी आस्तीन में जैजै वा दिदी वा तुम ने तो कमाल कर दिया आप कह रहे ही थी ना कि मेरी बेटे ने मुझे बुलाया है कहा है करन आपका बेटा जहां भी होगा यहीं आएगा जरूर आएगा जिन्दा या मुर्दा क्या किया है मेरे बच्चे ने उससे कोई कोई खलती हो गई कैसा वो तो बच्चा है अगर उससे कोई खलती हो गई हो तो मैं मैं उसके तरफ से माफ ही मांगती हूं साब उसे माफ करतीजे लेकिन उससे कुछ मत करिएगा देखिये साब आप आप लोग तो बड़े लोग है बहुत बड़े लोग लेकिन वो वो तो अभागा है विचारा मेरी कोग की बत नसीबी सिंदगी भर साय की तरह उसके साथ रहे नहीं साथ बख्ष दीजिए मेरे बच्चे को कुछ मत करिये आप को चाहिए तो मेरी जान लेनीजिए नकिन मेरे बच्चे को बख्ष सीजे ना गिंदर करंद के खबर पहुंचा दो कि उसकी मां हमारी पास है ठी पापजी काचल यह दरिया हमें हमारी मंजल तक पहुंचा देगा फिर कोई खत्रा नहीं चलो काचल को हमारे हवाले करदे करन किसी कीमत पर नहीं हमारे खिलाफ तेरी यह बगावत तेरी मा की मौत की वजए बन सकती है वो हमारे कपसे में है तेखा काचल तुम्हारे अपने ही तुम्हारी जान के दुश्मन है इतना बड़ा दोका मैं तो कभी सोच भी नहीं सकती थी चलो करन अम बड़े बापा को सब कुछ बता देंगे नहीं काचल मेरी माँ अन हत्यारों के कपसे में है जब तक मैं अपनी माँ को छुडाने का कोई रास्ता नहीं ढूंड लेता तब तक तुम्हे और मुझे अपनी सुभान को बंद रखना होगा और सीने पर पत्थर पबा जी आन्यायय, सकही तर तक मन रखवtså म है दुम्हें दृत्ग सस्वास यहायँ, आगेड़ंी कभान किने किया हाल मेरी लालका किसे हना इतना सारा खूल गुँ मेरी पूल है बज़ पच्चेवर इतना सारी देखました करन पापा-जी पराम्सादी पेटारी चान ले लूगी, बोट लूगी तुझे, तेरे बेटे ने मेरे बेटे का ये हाल बना दिया, हाँ एक एक लखन के पत्ले सो सो लखन लगाँ कि तेरी में पत्च पर ना ना इसका बेटा आएगा तो उसकी आंखों के सामने इसके दुनों हाथ काट देंगे गुढले तोरकर इससे आप पाहिच बना देंगे गली के कुछले हुए कुट्टे जैसा हाल कर देंगे इसका इतना तरपाएंगे इतना तरपाएंगे कि इसका बेटा इसकी मौत की भीक मंगेगा तुम मेरे करन को नहीं जानते अगर उसने मेरे जिसम पर एक भी खरोच देख ली तो कयामत से पहले कयामत आ जाएगी उसके खौफ से मौत भी तुम्हे बना देने से इंकार करतेगी इसे बस मरने मत देनो बाकी जुबान खुलवाने के लिए जो चाहो कर सकते हो कर दुम मत जाएगी कर दूप जाएगी कर दो बस्ता हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आसु कायरों के कहने होते हैं गाजल, इने उतार कर बैग दो हम तुम मिसालत में नहीं देख सकते करा, तुम बोल क्यों रहे देखे? मेरे जखमों को सुबान नहीं है क्यों यह समसहर है, कब तक यह सब सहते रोके? सहना पड़ेगा गाजल, सहना तो पड़ेगा मेरा पयान मेरी माँ की मौत का फर्मान बन सकता है मेरी माँ की जिंदगी से ही मेरी जिंदगी है और माँ की जिंदगी के लिए अगर मुझे अपनी जिंदगी भी देनी पड़े न, तो दे दूगा अगर तुमें कुछ हो गया नकर, तुमारी का समय पनी जाना नहीं पड़ली, यह सिर्फ मेरा ही नहीं, बलके तुम्हारा भी अम्तिहान है, मेरी दड़ब देखकर तुम टकमगा मत जाना, हम दोनों की खामोशी में ही मा की जिंदगी है, बस एक बार मैं इं सलाखों के बार हो जाओं, और अपनी मा को बचा लूँ, फिर मैं सारी दुनि तुम्हारा आने की जुर्थ कैसे की? चलो! बड़े पापा करना बड़े पापा! तो गाजाल! घम जरूरी है, महाबत के पसाने के लिए दिल है आने के लिए और जान जाने के लिए जन गई दिल आया शीशा पथर ते तकराया जन गई दिल आया शीशा पथर ते तकराया शीशा तूट गया शीशा तूट गया जन गई दिल आया शीशा पथर ते तकराया प्यार किया दुख पाया शीशा पत्थर से टकराया प्यार किया दुख पाया शीशा पत्थर से टकराया पत्थर तूट गया, पत्थर तूट गया जान गई, दिल आया उमारी आखों में आखी दार करकेशे क्या इस गैप में अमारी पराई है क्या इस गैप में अमारी खुशी है बसकर बच्ची, बसकर तूट दाफिलों सिद्ने करते है क्या इस गज़ आखिलों सिद्ने करते है क्या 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 मैंने रूठा यार मनाया तो रख तूट गया तो रख तूट गया प्यार किया तुख पाया शीषा पथर पे तक्राया पथर तूट गया जान गई दिल आया जान गई दिल आया जान गई दिल आया भाई साफ वो मर जाएगी भाई साफ तो क्या मैं उसे जीते जी आग में जोग दूँ आग में तो जली रही है भाई साफ वो पागल हो गई है रुकमनी अंधी हो गई है वो उसे दिखाई नहीं दे रहा है कि उसके चंद दिनों का जिनून उसकी सारी जिंदगी को तभा करके रखतेगा उसकी जिंदगी करन है या आप भी नहीं देख पा रहे हैं तुम काजल की पैरवी करने आई हो या मुझे नसीरत देने मैं पुलिस कमिशनर सुरीदर सिंग में काजल के बड़े पापा और अपने भाई साब को धुनने आई हूँ काजल की एक सिसके से हविले की बुनिया दे हिल जाते थी उसके हर एक फरमाईश आपके लिए हुकम हुआ करते थी और आज उसके आज़ू का सैलाव आपके कलिजे पर दस्तर दे रहा है और आफ खमुशे हैं अगर इसी तरह ओलाद के आज़ूं से पिगर कर हर माबाप अपने ऑलाद की बेल अगामजित के सामने अपना सर चुकाने लगे तो हम सिर्फ एक आवारा नसल पैदा करने में काम्याब होंगे जिम्मेदार इंसान नहीं काजल आपका खून है भाई साथ लेकिन आज मुझे लग रहा है कि आप नुसे समझा ही नहीं अपने खून के साथ मुझे क्या सुलूप करना है इसका सबक मुझे तुम से लेने की जरूरत नहीं आपको जरा भी ऐसास नहीं कि करन पर पढ़ने वाली हर चोट काजल के टुकड़े टुकड़े कर रही है और काजल तूट जाएगी तो आप भी साबुत नहीं बचेंगे पहाडों को टूपने का खौफ नहीं होता जी हाँ शायद इसलिए पहाडों को आउलाद नहीं होती रुकमनी तुम अपनी हैसिय से बाहर जा रही हो अपने मुगाम को पैचानो और अपनी जबान को लगाम दो इस घर में तुमारे लिए सिर्फ फर्ज है मैं तो भूली गए थी कि मैं इस घर की नौकरा नहीं हूँ ये भी भूल गए थी कि नौकरों का कोई रिष्टा नहीं हो अच्छा हुआ आपनी याद दिला दिया मैं अच्छा साल इस घर में नौकरी करते रही मगर कभी अपना मौबजा नहीं मांगा लेकिन आज मांगते हूँ ठाकुर साहब आज मैं अपना हक मांगते हूँ काजल का प्यार मेरे जूरी में डाल देजी तारीख बदल सकती है रुपने लेकिन काजल की किस्मत एक मुजरिम के हाथों कभी नहीं रिखी जाएगी कभी नहीं तो आप भी सुन लिजी ठाकुर साहब अगर काजल के किस्मत में एक मुजरिम है तो आप उसके किस्मत बदल नहीं सकते और मैं क्या हवलदार काजल जैसे तेरी बच्ची वैसे मेरी बच्ची रोईत जैसे मेरा बच्चा वैसे तेरा बच्चा इन आउसों को तु काजल की बिदाई के लिए बचा के रख ओ शलाल तुने मेरी लाज रख लिया लो और सुन लो अरे दोस्ती में लाज वाज नहीं होती अब तु जा और शादी की तयारी कर एक बार तो हिस्से पूछ लेता पूछ लो रोईतर तुझे कोई इतराज तु नहीं है भला मुझे क्या इतराज हो सकता है दादू दोस्त अगर हम सफर बन जाए इससे बड़ी खुशी की बाद क्या हो सकती है हम ये शादी नहीं करेंगे मैं वचन देखर आया हूँ आप अपनी मजबूरी को हमारी मर्जी नहीं बना सकते बड़े पापा वो जादू प्यार है जिसे समझने के लिए उसूलों की बुलंदियों से नीचे उतर कर अपनी ओलाद के दिल में जाकना पड़ता है तो क्या आज मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं रहा क्या इसी दिन के लिए मैंने अपनी एक एक रात आँखों में काट दी थी ताके एक दिन मेरा ही खून मेरी आँखों से टपकने लगे क्या इसी दिन के लिए मैंने अपने बेटे और बहु की मौत के बाद भी जिन्दा रहने की इम्मत की मुझे अच्छी तरह से याद है वो मन्हूस रात जब मुझे मेरी बर्बादी की ख़बर मिले थी कि दुश्मनों ने मेरे अरून और गीता को जहर दे दिया है अरून पता जी पता जी अरून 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 बिटा क्या हुआ बिटा क्या हुआ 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 सुनिए क्यों हुआ सॉरी, हम मा को तो नहीं बचा पाए लेकिन यह आपकी पूती मैंने अपने आँसों को तेरी मुस्कराटों से पोच दिया मेरे अरुन और गीता की मौत के बाद मेरी एक दुनिया खत्म हो गई थी लेकिन तेरे नन्ने नन्ने हाथों के साहरे मैंने एक नई दुनिया, नई जिन्तकी शुरू की और आज उन्ही हाथों ने मेरे मुह पर कालक पूत दी जिन दूद मुए होटों को मैंने बोलना सिखाया था उन्ही होटों ने मेरे खिलाब वगावत की आवाज उठाई अरुन और गीता के साथ मैं भी खत्म हो गया होता तो आज मुझे ये दिन नहीं देखना पड़ता बड़े बापा, बड़े बापा मैं आज ऐसास हुआ कि हमें एक मुस्कान देने के लिए अपने कितने ही आसों के समंदर पादी है हम तो ये बूली गए थे कि आपकी जिन्दगी हमसे शुरू होती है और हम पर एक अत्म होती है आपकी खुशी के लिए विवा की वेदी दोगी हम सूली पे बीचट जाएंगे बड़े पापा आप जिससे कहेंगे हम उससे शादी करने को तयार है हमारी एक वर्याद है बड़े पापा इसे हमारी शर्त मत समझे कन्यादान की तरह इसी पे एक दान समझकर हमारे आचल में डाल दीजी बोल क्या चाहिए तुझे करन की रिहाई ये ना मुम्किन है करन भेक असूर है बड़े पापा चाहे आपको इसका यकीन हो या नहीं हमें है करन की रिहाई हमारी पिताई है आपकी चाहकर से हम पिर कभी कुछ नहीं मांगेंगे बड़े पापा कुछ नहीं ये रास्ता तुझे गुमनामी के उन अंधेरों तक ले जाएगा जहां से तु कभी भी लौट नहीं सकेगा वो अंधेरे ही तेरी आखरी पना होंगे जा अपने मनहूस साय के साथ सरहत पार कर जा मेरा साया काजल की परचाई है कमिशनर साहब मैं अकेला नहीं जाओंगा शुट अप काजल का ख्याल भी तेरे लिए जुर्म है तो खुश नसीब है कि तुझे जिन्दगी मिल गई दुआ करना कि फिर किसी रास्ते पर सूरिय देव सिंग से तेरी मुलाखात न हो मेरी मन्जल काजल है कमिशनर साहब मेरा हर रास्ता काजल तक पहुचता है करन को आप मौत के हवाले कर सकते हैं लेकिन काजल से दूर नहीं काजल किसी और की जिन्दगी बनने जा रही है गाजल ने खुद तुझे अपनी जिंदगी से निकाल दिया है मुझे यकीन नहीं तो जा खुद अपनी आँखों से देख ले जो कुछ कपिस्टर साब कह रहे कहे तो कि वो जूट है बोलो गाजल बोलो कि वो सब जूट है बोलो गाजल बोलो हमने तो अपनी जान रख दी थी तुम्हारी हतेली पर और तुमने इसे मेंदी से बदल दिया अरे अगर धड़क नहीं चीननी थी तो इस पत्थर को दिल क्यों दिया धोगा दिया है तुमने मुझे मैं तुम्हे कभी बाफ नहीं करूगा तब इस लिया नहीं ठेरा गॉई दोष्सक्तोम दोष्स्य है दोफ़ बहुत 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 मुबारक हो आपको आपको भी मुबारक है राजिजानी और बनवारी नहीं आए देखिये ना आजकल की बीवें कैसी हैं अभी फोन आया था कि बनवारी के साथ वो ब्यूटी सालून गई है अरे बेटे हो क्या गया तुझे यहां तो लोग इंतदार कर रहे हैं तेरा बिल्कुल जादो एक बहुत ही अमर्जनसी केस आगया है जैसी खताब होता आता हूँ अरे बेटे मगर शादी भी तो इमर्जनसी केस हैं अब एक काम कीजे पंडित को हर पांच-पांच मिनिट में सौसर रुपए की नोट देते रही है मैं जल पहुचता हूँ अरे सिंहिते कम फूल क्यों लायो भई हमारी फूल जैसी बच्ची की शादी हो और हमें सारे शहर के फूल चाहिए अजो कमश्णर साहब ने कहा था कि ओ कमश्णर साहब ठेरे ना वो हम भी तो काजल के बिशंबर को देख रही हो रुकमनी भाई आखर भाई होता है आज वो मुझसे ज़्यादा खुछ दिखाई दे रहा है आप तो खुछ है ना क्यों मैं तुम्हें खुछ नहीं दिखाई दे रहा हूं शायद आप यह सूच रहे हैं कि रुवित के साथ काजल की शादी करके आप कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं ना तुम खलत सोच रही हो रुकमनी सूर्य देव अपने लिए गलती कर सकता है काजल के लिए नहीं क्योंके काजल का भविश्य ही मेरा भविश्य है और फिर रोयत एक ऐसा लड़का है जो काजल के बीते वोए गिरौने पलों को माफ क वो काजल को महुट होची रहार के गए और पारी लाओ जल देई लोशन पारी लोशन पारी लोशन पारी लोख ब्लों की लोशनी लें गाए तेर रोशनी लें गाए या? भाई साब, भाई साब, अभी अस्पटाल से फोन है था कि रोहित को कुछ गुंदे अगवा करके ले गए या, रोहित को? आप तेकर मत किजी भाई साब, मैंने पॉलिस्टेशन फोन कर दिया है मैंने बनवारी और नागंदर को ढूनने के लिए भेज दिया है भाई साब, हम ढूनेगे रोहित को, हम, आप तेकर मत कीजी भाई साब हम उस्से बचाने के लिए पिर जान लगा देंगे आपका यहां रेना बहुत जरूर है भाई साब, अब बैठें अपने आपको समाल लिए भाई साब और फिर उस पिच्चु ने डंक मारी दिया आप बिलकुल ठीक सोच रहे हैं भाई साब रोहित को अगवा करने में करन का ही हाथ हो सकता है यह नहीं हो सकता, यह नहीं हो सकता यह की रहा था, यह की रहा था काजुल की पसंद यह की रहा था काजुल की पसंद वा जीचा जी वा क्या प्लान बनाया है नगिंदर के हाथ तो रोहित को अगवा करवा दिया और इलदान लगिया करन पे-जहदय एदर मैं रोहित की जिन्दगी को मौत में बदल दूगा और उदर तुम हर खुशी को मातम में बदल देना एक ही जटके में सबका काम तमाम आज हमारे खिलाफ सब सबूत खातम जैजर है बन्वारी जैजर हाँ बहुत अच्छे मौके पे आए मेरी मा कहा है बन्वारी आविंदर मिलेना मिलेना लेकन उसे पहले तुम्हे हमारा एक छोटा सा काम करना हुभा कि नीचे कोटी में एक आदमी बंध है जिसे खत्म करने में तुम्हें खुशी होगी इस रिवॉल्वर के अंदर उस आदमी की मौत बंद है और तुम्हारी मा की जिन्दगी एक बार मैंने तुम्हारे साथ किसी की जान का सौधा किया था कि तुबारा नहीं करूंगा करोगे करोगे बड़े खुशी से करोगे एक तुम पर एक कतल उधार है दो अपनी मा की जिन्दगी बचाने के लिए जब तुम एक सौधा कर सकते हो तो जैजै तूसरा भी कर सकते हो नमबर तीन आज सारे महरे हमारे हाथ में है जैजै जीजा जी का सुंदर नगर हासिल करने का सपना जो आज से अठारा साल पहले काजल के माबाप को जहर दे कर मारने से शुरू हुआ था आज पूरा हो जाएगा तुमारे सामने सिर्फ एक ही रास्ता है जो उस अंधेरी कोठ्षी तक जाता है जै जै तुमारे जान लेने के लिए बेजा गया है क्यों? किसने बेजा है तुमें? बहला मेरी किसी से क्या दश्मनी हो सकती है उसी से जिसकी रचाई कई ये सारी साजश है विशमवर विशमवर? हाँ, कमिशनर साप की आस्तीन का साप जिसने मेरी मजबूरी का फाइदा उठाकर मुझसे काजल की हत्या करवानी चाही और अब मेरी मा की जिन्दगी के बदले मेरे हाथों तुम्हारी मौट चाहता है क्या इत्वाक है? वहां काजल विवा की वेदी पर मेरा इंतजार कर रही होगी और यहां मैं मौत का इंतजार कर रहा हूँ काजल? आज काजल से मेरी शादी है यानि के मेरी मा की जिन्दगी की कीमत काजल का सुहाग है अगर मेरी जान तुम्हारी मा की जिन्दगी की कीमत है तो तुम मेरी जान लेलो करन तुम मेरी फिकर मत करो करन काजल को सुहाग तो कोई और भी मिल जाएगा लेकिन तुम्हे माँ कोई और नहीं मिलेगी खतम करतो मुझे बार डालो मुझे जैजै मैंने तुम्हारा काम कर दिया अब मेरी माँ को रिहा करतो मैंने जूट बोला था अब तु भी मरेगा और साथ में तेरी मा भी ना करना ना इसने एक ही गोल इती ते चल चुकी भून दो साले को वह बुकी पर अब दो साले को पास्त को सामने दिखकर कैसा लगा हाँ? यू पास्त वाद! पास्त वाद! पास्त वाद! पास्त वाद! पास्त वाद! पास्त वाद निकल हराम जादे! तुने बहुत सी लाशे जलती हुदे की होंगी! लेकि लाश! अपनी मा को जिन्दा जलते हुए देश! मा! लेकि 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 झझाच। लोओीन! बंड़ साले ganska माओा, आघमraktion! आ आ 이정! झझाच। करन चल गाड़ी रोको करन भाईया तुम्हारी जान को खत्रा है पुलिस तुम्हें चारो तरफ धून रही है तुम पर रोईद भाईया को अगवा करने का इल्दाम है कम मिश्चित साम तुम्हें देखके गोली मानने का कुप जारी किया है तुम्हें शहर से चल जाओ ये कलंक लेकर मैं ये शहर छोड़ कर कैसे जा सकता हूं डमरू मैं इस कलंक को मिटा करी रहूंगा जब तक मैं लाट करना हूं परी मा का खयाल रखना करन को कुछ नहीं होगा डीसी से कह दो कि मैंने सारे पॉलिस्टेशन में और इशु कर दिये कि करन को देखते हैं गोली मार दो shoot at sight, it is my order, shoot him I don't want to see him alive पास्टर्ड क्या कर रहा है तू अपनी बेटी की शादी के मंटप में खूल भाना चाहता है ठारी अंकल मैं यहा हूँ बिल्कुल सेफ हूँ मुझा गुन्दों से करन ने बचाया अंकल अगर आज मैं आपके सामने जिन्दा ख़़ा हूँ तो करन की वज़े से संभालिए अपने दामाद को बाबुजी और पूरे कर लीजी अपने बड़े बड़े अर्मान तेरा यह नाटक मैं अच्छी तरह से समझता हूँ हरामजादे मैंने आपको बाबुजी के नाम से बुलाया है हरामजादा तो नहीं कहा कबाले अंकल एक तो करन ने मेरी जान बचाई और आप इसे गाली दे रहे तुम नहीं जानते रोहित इसी तरह का नाटक इस कमीने न उस दिन तुम्हारी तरह मेरा विश्वास भी जीत लिया था इसने ये गुंडा पैदाईशी मुझरिम है कोई भी इनसान पैदाईशी मुझरिम नहीं होता साहब या तो बनाया जाता है या फिर बन जाता है लेकिन तुम जरूर पैदाईशी मुझरिम हो मुझे यकीन है क कोशिश मत करो वरना सरव नाश होगा सरवनाश देखा रोट गंदे कीड़े को छूते ही कैसे लपकता है वो डंक मारने को इसे कहते हैं मुझरिम पैदाशी मुझरिम कमिश्टर सहाम, मैं मुझरिम हूना, और मैं यहाँ मक्कारी का नातर करने आया हूँ, तो ठीख है, अब देखिए यह मुझरिम क्या करता है, यह ही शादी होगी, और रोहत और काजल की ही होगी, और यहाँ इस मंड़ब में मेरे सामने होगी, पंडिची हवन पर बैठिए औ अब ही इसी वक्त तुम पागल हो गया हो करा हाँ, मैं पागल हो गया हूँ और ये पागल तुम्हे हुकम देता है कि अब ही इसी वक्त तुम मंड़ा पे बैठ जाओ क्यों अपनी दिन्दगी से खेल रहे हो करा चले जाए आँ से चला जाओंगा काजल लेकिन अब तक तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन जिन्दा है जो कब और कहां से बार करेगा कहां नहीं जा सकता और अब तो मैंने हत्यार भी उठा लिया है तो जब तक मैं तुम्हारा आखरी दुश्मन तक ना मिटा दूं और तुम्हारी रोहित से शादी ना करा दू तब तक नहीं जाओंगा चाहे मौत का पैगाम भी आए कब भी नहीं जाओंगा रोहित, काजल, मंदपे बैठो ओखर ए किajo तुम्हार उना विना size अ़र्णा से लिए प्यात दी मुना विनातना मिनाये के लिता मिना, कि सॉ इस प्रिणा मिनाये के तुम्हारा आड़ जुट मौकल और जुट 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 सुट जुट नुट जुट जढदी। नंगिंदर, व व व पिलिस, जै, जै जै ये क्या दर रहा, पागल हो गया क्या? आहा, मैं पागल हो गया, उ पागल, सब को मार दूँगा मेरा बेटा कदम हो गया, मेरा हांदार कदम हो गया हाँ, हराम जाद है, तु भी नहीं बचेगा काजल के माबाब को मैंने मारा था, मैंने जहर दे लेकर मारा था क्यों? क्यों? क्योंकि बज़ सुन्दर लगर प्याना था सुन्दर लगर चाहिए था नाप सुन्दर लगर ना मेरी ओलादरी इसलिए तुमसाप कहतम गर दोगा बेले तुझे मारूगा फिर काजल को मारूगा तुझे वास दिनका साफ वो एक मुझे मुझे भाई साफ का दरा और दूसे मुझे मुझे दस दरा फिस मेरे देवसी को खदम गर दोगा कविश्टर जाफ इस मुझे में कौनसे दर्जे का खुन है आपने मेरे खुन को गाली दी थी न यह तो आपके ही खानलान का खुन है जो अपने ही भाई बेटएों का क hicla करता फिरता है मुझे तो मेरी गरीबी मेरी मजबूरी ने मुझरिम बनाए था यह क्यूं मुझरिम बना फिर मैंने तो आज खुन कर दिया सही मुझरिम बन गया मैं अब आपके कारून को जो करना है कर ले करन, मेरे बच्चे मैं जानते थी के तुझ जरूर कोई अनर्थ करने जा रहा है क्या किया अनर्थ तो हो गया तेरा पीटा अजो कुनी बन गया खत्म हो गया वो अनर्थ आत्सा प्रोड़ख अल्टो खुदी रखना अनर्थ रहे कुछ न करजा कावा पजिमाव करते समझ लेन आन्सा तेरा बिटा मारे करन तुम होनी नहीं बने ओकरन आज तुमने एक मुझरिम का खात्मा किया है फरक सिर्फ इतना है कि कानून हम पुलिस वालों को इसकी इजास्त देता है तुम्हें नहीं आज तुम काजल के सही रखवाले बने हो काजल आज से तुम्हारी यह करन और तुम्हारी लिए रहेगी मैं तुम्हारे लिए खानून से लड़ूगा बुम्हारी यह र忍ेट मैं और तुम्हारे जिकाесे लोग Дýक तुम्हारे लिएवग दिरीइ नहीं दिसो मैं अ कैनि दो खीशेशिंगग मैं तुम्हारे लिएटगो झाल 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 झाल